दोस्तों, कुछ टाइम पहले मुझे बहुत ज़्यादा बालों के झड़ने की प्रॉब्लम हो रही थी और जिसकी वजह से मेरे बालों की ग्रोथ बिल्कुल रुक चुकी थी। दोस्तों, तब मैंने एक ऐसी रेमेडी ट्राई की जिसकी वजह से मेरे बालों का झड़ना ख़त्म हुआ, साथ ही साथ मेरे बाल तेज़ी से लंबे, घने, मोटे, मजबूत हो गए। दोस्तों, आज यही सीक्रेट रेमेडी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपके बालों के झड़ने की प्रॉब्लम को ख़त्म करेगी, साथ ही साथ आपके बालों को तेज़ी से लंबा, घना, मोटा, मजबूत बनाएगी। दोस्तों, आजकल आपने देखा होगा कि काफ़ी लोग बालों के झड़ने की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, जिसकी वजह से बालों की लंबाई बढ़ना बंद हो गई है।
दोस्त
दोस्तों, अगर आप मेरी ये सीक्रेट रेमेडी अपनाएंगे तो डेफिनेटली आप अपने बालों को जितना चाहे उतना लंबा, मोटा, मजबूत बना सकते हैं। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना है, स्टेप बाय स्टेप, बिल्कुल भी आपको स्किप करके नहीं देखना है। कैसे इस रेमेडी को यूज़ करना है, कितनी क्वांटिटी में यूज़ करना है और क्या-क्या सावधानियां रखनी है। दोस्तों, आप लोग क्या करते हो, वीडियो को पूरा नहीं देखते हो, जिसकी वजह से आपको रेमेडी का पूरा फ़ायदा नहीं मिल पाता है। अगर आप एक से दो बार इस रेमेडी को यूज़ करेंगे तो इससे आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। किसी भी चीज़ का जब तक हम लगातार प्रयोग नहीं करते हैं और ठीक तरीके से प्रयोग नहीं करते हैं तब तक हमें उसके अच्छे से रिजल्ट नहीं मिल, मिलते हैं। दोस्तों, ये रेमेडी एक ऐसी रेमेडी है जिससे आपके बालों की लंबाई दुगनी तेज़ी से होगी, आपके बालों का झड़ना बंद होगा और आपके बाल लंबे, मोटे, मजबूत होंगे। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको वीडियो ज़रा भी यूज़फुल लगता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले लेना है मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल। जिस ऑयल से हम अपने घर में खाना बनाते हैं वही ऑयल आपको यहाँ पर यूज़ करना है। दोस्तों, आपको यहाँ पर लेना है सरसों का कच्ची घानी तेल। दोस्तों, ये तेल बिल्कुल प्योर होता है और ये हमारे बालों को तेज़ी से बढ़ाने में बहुत ही हेल्प करता है। साथ ही साथ बालों के झड़ने की समस्या को ये तेल बहुत ही आसानी से ख़त्म करता है। कमज़ोर पतले बालों को मजबूत मोटा बनाने के लिए ये तेल बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, सरसों का तेल पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसमें protein, iron, calcium, omega three, omega six fatty acid, niacin, selenium, antioxidant आदि पोषक तत्व भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं। दोस्तों, सरसों का तेल जो है वो पतले कमज़ोर बालों को मोटा, घना, मजबूत बनाने के लिए बहुत ही बेहतरीन होता है। साथ ही साथ आपके बालों की लंबाई को दुगनी तेजी से बढ़ाता है, सफ़ेद बालों की समस्या को दूर करता है।
दोस्तों इसमें फैटी एसिड और बीटा कैरोटीन और सेलेनियम पाया जाता है जो बालों की ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ा देता है। ये बालों को पोषण देता है, इन्हें जड़ों से मजबूत बनाता है और आपके बालों को हाइड्रेट रखता है और बालों के टूटने झड़ने की संभावना को कम करता है। दोस्तों अब आपको एक यहाँ पर क्लीन बाउल लेना है और इसमें आपको यहाँ पर लेना है दो चम्मच सरसों का तेल। अगर आप बॉयज़ हैं तो आप यहाँ पर एक चम्मच सरसों का तेल ऐड कर सकते हैं। दोस्तों अब आप लोग कमेंट करके जल्दी से मुझे ये बता दीजिए आप मेरा वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, कहाँ कहाँ से वॉच कर रहे हैं, क्योंकि मुझे भी पता चलना चाहिए मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पर देखा जा रहा है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने एक बाउल लिया है, उसमें दो चम्मच मैंने सरसों का तेल लिया है और इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है डाबर आंवला तेल। जी हाँ दोस्तों, आपको ये दस रुपए में मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और काफ़ी घरों में यूज़ किया जाता है। दोस्तों डाबर आंवला तेल जो होता है ये आपके बालों को काला करने के लिए, जो आपके बाल सफ़ेद हो जाते हैं उनको काला करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि इसमें आंवला होता है जो विटामिन सी से भरपूर होता है। साथ ही साथ जो आंवला होता है वो बालों की ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ाता है। दोस्तों जब ये दोनों तेल आपस में मिलते हैं तो ये आपके बालों की लंबाई को इतनी तेज़ी से बढ़ाते हैं कि इसके रिजल्ट देखकर आप खुद भी हैरान हो जाएंगे। दोस्तों अगर आप इस तेल को मेरे बताए हुए तरीके से वन मंथ यूज़ कर लेंगे दोस्तों तो आपको अपने बालों में फ़र्क खुद ही महसूस हो जाएगा। इतनी तेज़ी से आपके बालों को लंबा घना बनाएगा, साथ ही साथ इससे आपके बालों का झड़ना ख़त्म हो जाएगा और दोस्तों आपके जो नए बाल हैं वो भी निकलना शुरू हो जाएंगे। दोस्तों जो आंवला होता है वो हमारे बालों के लिए, हमारी स्किन के लिए कितना ज़्यादा फायदेमंद होता है ये आप खुद भी जानते हैं। दोस्तों यकीन मानिए इस ऑयल के इस्तेमाल से जो आपके hair loss की प्रॉब्लम है उससे आपको निजात मिल जाएगी। साथ ही साथ आपके जो ड्राइनेस है बालों में वो भी दूर हो जाएगी और बालों में एक अलग ही चमक आएगी। दोस्तों इसके बाद आपको एक दूसरा बाउल ले लेना है और इसमें आपको ऐड करना है दो चम्मच आंवले का तेल। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्वांटिटी का बिल्कुल ध्यान देना है, आपको कितनी क्वांटिटी में क्या-क्या चीज़ें ऐड करनी है। दोस्तों तो आपने देखा होगा दो चम्मच मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है तो दो चम्मच आंवले का तेल इसमें ऐड करेंगे। अगर आप एक चम्मच सरसों का तेल ले रहे हैं तो आपको एक चम्मच आपको आंवले का तेल लेना है। दोस्तों यहाँ पर जो आपको तेल की क्वांटिटी रखनी है वो आपके अपने बालों के अकॉर्डिंग रखनी है। जितनी आपके बालों की लेंथ है उसी के हिसाब से आपको तेल लेना है। तो आपको इक्वल क्वांटिटी में यहाँ पर ऑयल लेना है और अब इन दोनों तेलों को आपस में आपको मिक्स कर लेना है, जैसे कि आप वीडियो में क्लियर देख पा रहे होंगे। दोस्तों दोस्तों इस तेल को आपको मिक्स कर लेना है, अच्छे से फेंटना है। इस तरीके से आप देख सकते हैं चम्मच की हेल्प से जब आप इस तेल को इस तरीके से फेंटेंगे तो ये आपस में मिक्स हो जाएंगे, जो आपके बालों की ग्रोथ को तेज़ी से बढ़ाएंगे, आपके बालों को लंबा बनाएंगे, मोटा बनाएंगे, मजबूत बनाएंगे, हेयर फॉल को आपको आपके कंट्रोल करेंगे।
आपके बालों की ड्राइनेस को दूर करेंगे, बालों को काला और चमकदार बनाएंगे। दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा, मैंने इतनी सारी रेमेडीज ट्राई की थी लेकिन मुझे कोई भी फ़ायदा नहीं मिला था। तब जाके मैंने बहुत सारी रिसर्च की और मैंने इस ऑयल को अपने बालों पर ट्राई किया, जिससे बालों का झड़ना रुक गया। साथ ही साथ मेरे बाल जो है वो तेज़ी से लंबे, घने, मोटे, मजबूत हो गए। दोस्तों आपने काफ़ी वीडियो में नोटिस किया होगा कि मेरे बाल कितने ज़्यादा लंबे हैं, मोटे हैं, मजबूत है, बालों में बहुत ही अलग चमक है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑयल को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए जानते हैं इसका प्रयोग आपको अपने बालों पर किस तरीके से करना है। दोस्तों आपको इस तेल का इस्तेमाल रात को सोने से पहले करना है। बालों की जड़ों पर इसको अच्छे से लगाना है, अच्छे से मालिश करनी है, बालों की पूरी लेंथ पर लगाना है और फिंगर की हेल्प से आपको कम से कम 10 मिनट तक सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है और इस तेल का इस्तेमाल आपको कम से कम हफ्ते में 4 बार करना है। दोस्तों आप चाहें तो इसको दिन में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस तेल को दिन में लगा रहे हैं तो कम से कम 4 से 5 घंटे आपको लगा कर रखना है। उसके बाद अपने बालों को वॉश करना है किसी भी हर्बल शैम्पू से। आपको यहाँ पर आप ध्यान देना है कि ज़्यादा केमिकल वाले शैम्पू का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि केमिकल वाले शैम्पू से जो है बहुत ज़्यादा हेयर फॉल की प्रॉब्लम होती है। तो हर्बल शैम्पू का इस्तेमाल करें, इस तेल को अच्छे से लगाएं और आप इस तेल को कंटिन्यू लगा सकते हैं। इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इससे आपके बालों का झड़ना भी रोकेगा। साथ ही साथ इसके रेगुलर प्रयोग से आपके बालों की लंबाई दुगनी तेज़ी से होनी शुरू हो जाएगी। आप इसको कम से कम 2 मंथ रेगुलर इस्तेमाल करके ज़रूर देखिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।